दोस्तों, किसी भी कंपनी का logo उसकी पहचान होती है। कंपनी का नाम एक बार कोई भूल भी सकता है, लेकिन उसके logo को नहीं भूल पाता। क्या आप उस logo में छिपे रहस्य के बारे में जानते हैं? जी हाँ दोस्तों, सभी कंपनियों के logo की अपनी एक अलग ही कहानी और एक अलग मतलब होता है। यह सिर्फ कंपनी की पहचान ही नहीं, बल्कि कंपनी के उद्देश्य और कस्टमर के साथ उसके रिलेशन को भी दर्शाता है। अब एप्पल के कटे हुए सेब वाले logo को ही देख लीजिए। आखिर आधे खाए हुए सेब को इतनी बड़ी कंपनी का logo क्यों बनाया गया? यूनिलीवर के logo में 24 सिंबल्स क्यों हैं? और अमेज़न का यह साधारण सा कर्व्ड एरो वाला logo कैसे पूरी अमेज़न कंपनी को डिफाइन करता है? एक logo ऐसा भी है जिसके डिजाइनर को कंपनी ने सात करोड़ रुपए पे किए। साधारण से दिखने वाले इन logo का राज इतना गहरा है कि इसे जानकर आप हैरान रह जाएँगे। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो में कुछ मशहूर कंपनियों के logo और उनके पीछे के रहस्य के बारे में जानते हैं। नंबर वन, एयरटेल। एयरटेल के logo को देखकर ज्यादातर लोगों को लग रहा होगा कि कंपनी ने बस यूँ ही एक डिजाइन तैयार करके उसे अपना logo बना दिया, लेकिन नहीं मेरे दोस्तों, कॉरपोरेट की दुनिया में कुछ भी यूँ ही नहीं होता है। एयरटेल के logo का यह डिजाइन ए को दर्शाता है, लेकिन यह नॉर्मल ए से बिल्कुल अलग है। कंपनी के अनुसार ये एक ओपन ए है जो कि अनलिमिटेड पॉसिबिलिटीज को दर्शाता है। वहीं logo का रेड कलर पैशन, एनर्जी और गतिशीलता का प्रतीक है। नंबर सेकंड, एसबीआई। दुनिया का सबसे बड़ा bank State Bank of India के logo को बच्चा बच्चा पहचानता है, लेकिन बड़े बड़े लोग भी इस logo का एक्चुअल मीनिंग नहीं जानते हैं। बैंक के इस logo में जो ब्लू पार्ट है वह इस बैंक की विशालता को दर्शाता है, वहीं व्हाइट पार्ट आम आदमी को दर्शाता है। इस logo से एसबीआई यह बताना चाहता है कि इतना बड़ा बैंक होने के बावजूद वह आम आदमी के बिना अधूरा है। इसके अलावा इस logo का एक और मतलब यह है कि इसका व्हाइट पार्ट एक की होल है जो सेफ्टी, सिक्योरिटी और स्ट्रेंथ का सिंबल है। नंबर थ्री, टोयोटा। दुनिया की सबसे बड़ी कार कंपनी में से एक टोयोटा का logo इतना माइंड ब्लोइंग है कि इसे बनाने वाले डिजाइनर की जितनी तारीफ की जाए कम है। इस logo में आपको सिंपल सा थ्री एलिप्स दिख रहा है, लेकिन इस सिंपल से थ्री एलिप्स में ही कंपनी का पूरा नाम छुपा हुआ है। टोयोटा के सारे लेटर्स इस logo में मौजूद हैं। है ना अमेजिंग? ये तो हुआ इस logo में मौजूद कंपनी का नाम, लेकिन एक्चुअल में इसका मतलब क्या है? इसमें तीनों ही एलिप्स टोयोटा प्रोडक्ट्स और इसके कस्टमर्स के हार्ट के यूनिफिकेशन को दर्शाता है। वहीं इस logo का बैकग्राउंड टोयोटा के टेक्निकल एडवांसमेंट और आगे की बाउंडलेस अपॉर्चुनिटीज को दर्शाता है। Number four, Pepsi.
पेप्सी के इस logo का मतलब जानने से पहले ये जान लीजिए कि इस सिंपल से logo को बनाने में पेप्सी ने सात करोड़ रुपए खर्च किए। खैर, ये logo भले ही काफ़ी साधारण हो, लेकिन इसका अपना एक मतलब है। इस logo में मौजूद red, white and blue colour American flag के कलर को दर्शाता है। एक्चुअल में पेप्सी का यह logo उसकी अमेरिकी पहचान है। साथ ही कंपनी का यह logo लाफिंग इमोजी को भी दर्शाता है, यानी पेप्सी अपने कस्टमर को हमेशा मुस्कुराता हुआ देखना चाहता है। नंबर फाइव, नाइकी। नाइकी दुनिया में इस मुकाम पर पहुँच चुका है कि अब वह किसी पहचान का मोहताज नहीं, लेकिन जब इस कंपनी की शुरुआत हुई तब उसे भी अपनी पहचान बनाने के लिए एक logo की जरूरत थी। तो इस कंपनी ने 1971 में 35 डॉलर खर्च करके कैरोलिन डेविडसन नाम की एक स्टूडेंट से अपना यह logo बनवाया। नाइकी के इस logo का नाम सोश है और इसे दुनिया का मोस्ट रिकॉग्नाइजेबल ब्रांड logo माना जाता है। नाइकी का यह logo मोशन और स्पीड को दर्शाता है। Number six, Unilever. यूनिलीवर का logo है यू, जो कि कंपनी के नाम के पहले लेटर को दर्शाता है, लेकिन इस यू को इतने यूनिक तरीके से बनाया गया है कि इस एक लेटर में ही कंपनी के ऑलमोस्ट सारे सब ब्रांड्स को जगह दी गई है। यूनिलीवर अलग-अलग ब्रांड के नाम के साथ दर्जनों प्रोडक्ट्स बनाती है। कंपनी के इस logo को 24 सिंबल्स से मिलाकर बनाया गया है। यह सभी 24 सिंबल्स इसके सब ब्रांड्स को दर्शाते हैं। वैसलीन के लिए लिप्स, सर्फ एक्सेल, रिन और व्हील के लिए क्लॉथ, डव और सनसिल्क के लिए हेयर, लैक्मे और ट्रेसमे के लिए सन और लाइफ बॉय के लिए हैंड का सिंबल दिया गया है। ऐसे ही सभी 24 सिंबल्स यूनिलीवर के लिए अलग-अलग सब ब्रांड्स को दर्शाते हैं। Number seven, Samsung. बाकी कंपनियों की तरह सैमसंग के logo में कोई हिडन मीनिंग छुपा हुआ नहीं है, लेकिन इसके नाम का हिडन मीनिंग जरूर है। Samsung, the Korean word Samsung same और संग से मिलकर बना हुआ है। कोरियन लैंग्वेज में सेम का मतलब थ्री और संग का मतलब स्टार होता है। साउथ कोरिया में थ्री नंबर को बहुत पावरफुल माना जाता है। कंपनी के फाउंडर ली ब्यूंग चुल अपनी कंपनी को नंबर थ्री की तरह पावरफुल और स्टार की तरह विशाल और एवरलास्टिंग बनाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने सैमसंग नाम चुना। Number eight, Audi. Luxury car बनाने वाली कंपनी ऑडी के चार रिंग वाले इस logo को देखकर ज्यादातर लोगों को यही लगता होगा कि इसे बस यूँ ही बना दिया गया, लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया है कि इस दुनिया में कुछ भी यूँ ही नहीं होता है। वेल, इस logo का मतलब जानने के लिए हमें कंपनी के इतिहास में झांकना होगा। अभी जो ऑडी कंपनी हम देख रहे हैं वो चार अलग-अलग कार कंपनियों से मिलकर बनी हुई है। 1932 में ऑडी, डीकेडब्ल्यू, हॉर्च और वंडरर नाम की चारों कंपनी एक ही हो गई थी और ऑडी इन सभी का हेड बन गया। ऑडी के logo का ये फोर रिंग इन्हीं चार कंपनियों को दर्शाता है।
नंबर नाइन, एडिडास। इस कंपनी के logo थ्री स्ट्रिप्स से मिलकर बने हुए हैं। देखने में तो ये काफी सिंपल है, लेकिन एक्चुअल में इस logo से एक मैसेज देने की कोशिश की गई। एडिडास का logo माउंटेन्स यानी पहाड़ को दर्शाता है। पहाड़ पर चढ़ाई करना कितना चैलेंज भरा होता है, ये तो हम जानते ही हैं। एथलीट्स भी कुछ इसी तरह के चैलेंजेस का सामना करते हैं। तो इस logo से एडिडास एथलीट्स को सभी तरह के चैलेंजेस को पार करते हुए अपने गोल को हासिल करने के लिए बोलता है, रुकना नहीं, थकना नहीं, बस एडिडास के जूते पहनकर चैलेंजेस को रोकते हुए अपने गोल को हासिल करना है। नंबर टेन, अमेजॉन। अमेजॉन के इस logo को देखकर मैं खुद सोचा करता था कि यार इतनी बड़ी कंपनी का logo इतना सिंपल क्यों, लेकिन जब मुझे इस logo का मतलब पता चला तो भाई अब मुझे उसके डिजाइनर को सैल्यूट करने का दिल करता है। अमेजॉन के नाम के नीचे जो कर्व्ड एरो बना हुआ है, ये ए से शुरू होकर जेड पर खत्म होता है। मतलब अमेजॉन पर A to Z products available हैं। कितने क्रिएटिव तरीके से बताने की कोशिश की गई कि आप अमेजॉन पर दुनिया भर की सारी चीज खरीद सकते हैं। और एक और बात, जो यह कर्व्ड एरो है, यह स्माइल करते हुए चेहरे को रिप्रेजेंट करता है। मतलब आप अमेजॉन पर शॉपिंग करते रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। नंबर इलेवन, एप्पल। एप्पल का logo नॉलेज को दर्शाता है, लेकिन यह सेब कटा हुआ क्यों है? बहुत दिनों तक तो यह एक मिस्ट्री रही और लोग अपनी ओर से अलग-अलग कहानियां बनाकर कटे हुए सेब की वजह बताते रहे। लेकिन फिर एप्पल का logo बनाने वाले रॉब जेनोफ ने खुद ही 2016 में इस सेब के कटे होने की वजह बताई। रॉब जेनोफ के अनुसार सेब की तरह गोल तो कई तरह के फल होते हैं, ऐसे में लोगों को कैसे पता चलेगा कि लोगों में बना हुआ फल सेब ही है। इसीलिए उन्होंने अपने सामने रखे सेब का एक बाइट लिया और फिर कटे हुए सेब को देखकर एप्पल का डिजाइन तैयार कर लिया। नंबर ट्वेल्व, हुंडई। हुंडई के एच को देखकर ऑलमोस्ट सभी लोग यही सोचते हैं कि एच हुंडई के फर्स्ट लेटर को दर्शाता है। यह फर्स्ट लेटर को दर्शाता है, यह तो सच है, लेकिन इस logo का एक्चुअल मतलब यह नहीं है। इस logo के एक्चुअल मतलब को समझने के लिए आप इस तस्वीर को देखिए। इसमें दो लोग हैंडशेक करते हुए दिखाई देते हैं। इसमें एक हुंडई कंपनी और दूसरा कस्टमर को दर्शाता है। मतलब हुंडई के logo का एच एक्चुअल में कंपनी और कस्टमर के बीच के हैंडशेक का सिंबल है, जो हुंडई और उसके कस्टमर के बीच अपनेपन को दर्शाता है। तो दोस्तों, यदि आपको बेस्ट logo सिलेक्ट करने को कहा जाए तो आप इनमें से किस कंपनी के logo को सिलेक्ट करेंगे? कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और शेयर करें। ऐसी ही और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।